पूजा घर के लिए vastu उपाय। vastu शास्त्र एक प्राचीन भारतीय विज्ञान है जो हमारे घर, कार्यालय या किसी भी जगह की ऊर्जा को संतुलित करने में मदद करता है। vastu के अनुसार यदि घर में सही दिशा और सही तरीके से पूजा स्थल स्थापित किया जाए तो यह सकारात्मक ऊर्जा को आकर्षित करता है और जीवन में सुख, शांति और समृद्धि लाता है। पूजा घर का स्थान, उसकी दिशा, उसकी सजावट और वहां उपयोग किए जाने वाले प्रतीक एवं वस्तुएं भी vastu के अनुसार महत्वपूर्ण होती हैं। यहां हम पूजा घर के लिए कुछ महत्वपूर्ण vastu उपाय बता रहे हैं। एक, पूजा घर की दिशा। vastu शास्त्र के अनुसार पूजा घर को उत्तर पूर्व दिशा में बनाना सबसे शुभ माना जाता है। यह दिशा देवताओं का स्थान मानी जाती है और यहाँ पूजा करने से सकारात्मक ऊर्जा का संचार होता है। यदि घर में उत्तर पूर्व दिशा में पूजा स्थल बनाना संभव न हो तो पूर्व दिशा में भी पूजा घर बना सकते हैं। इस दिशा में पूजा करना भी शुभ और लाभकारी होता है। दो, पूजा घर का स्थान। पूजा घर को शयन कक्ष, रसोई या बाथरूम के पास नहीं बनाना चाहिए। यह अशुभ माना जाता है। पूजा स्थल को साफ सुथरा और शांतिपूर्ण स्थान पर होना चाहिए। इसे ऐसे स्थान पर न रखें जहां से लोग अक्सर गुजरते हों, जैसे मुख्य द्वार के पास। तीन, मंदिर की संरचना। पूजा घर में जो मंदिर रखा जाता है वह लकड़ी का होना सबसे अच्छा माना जाता है। यदि यह नक्काशीदार हो तो यह और भी शुभ माना जाता है। मंदिर का आकार बहुत बड़ा नहीं होना चाहिए, बल्कि ऐसा होना चाहिए कि आप उसमें आराम से बैठकर पूजा कर सकें। मंदिर का दरवाजा पूर्व या उत्तर दिशा की ओर खुलना चाहिए। चार, मूर्ति और चित्र रखने के नियम। पूजा घर में केवल एक ही देवी देवता की मूर्ति होनी चाहिए। एक ही देवी देवता की एक से अधिक मूर्तियां रखना vastu दोष उत्पन्न करता है। मूर्तियों की ऊंचाई 9 इंच से अधिक और 2 इंच से कम नहीं होनी चाहिए। मूर्तियों को दीवार के सीधे संपर्क में न रखें। मूर्ति और दीवार के बीच कुछ दूरी होनी चाहिए। देवी देवताओं के चित्र और मूर्तियां पूर्व या उत्तर दिशा की ओर रखनी चाहिए ताकि पूजा करते समय आपका मुख दक्षिण या पश्चिम दिशा की ओर न हो। पांच, दीपक और अगरबत्ती का स्थान। पूजा के समय दीपक और अगरबत्ती जलाना बहुत ही शुभ माना जाता है। दीपक को पूजा घर के दाहिने कोने में जलाएं। इसे पूर्व दिशा में रखना भी शुभ होता है। इससे सकारात्मक ऊर्जा का संचार होता है और घर में सुख शांति बनी रहती है। छह घंटा और शंख का उपयोग। vastu शास्त्र के अनुसार पूजा घर में घंटा और शंख का होना बहुत ही लाभकारी होता है।
शंख की ध्वनि और घंटे की ध्वनि से नकारात्मक ऊर्जा नष्ट होती है और घर में सकारात्मक ऊर्जा का संचार होता है। सात फूल और प्रसाद का स्थान। puja ghar में ताजे फूलों का उपयोग करना चाहिए। सूखे या मुरझाए हुए फूलों का प्रयोग करने से नकारात्मक ऊर्जा उत्पन्न होती है। फूलों का स्थान मंदिर के सामने या उसके बगल में होना चाहिए। प्रसाद को पूजा के बाद तुरंत वितरण कर देना चाहिए और उसे पूजा घर में बहुत देर तक नहीं रखना चाहिए। आठ ध्यान रखने योग्य बातें। puja ghar में दर्पण नहीं लगाना चाहिए। puja ghar के पास या उसके अंदर जूते चप्पल नहीं रखने चाहिए। इससे नकारात्मक ऊर्जा उत्पन्न होती है। puja ghar में किसी प्रकार का इलेक्ट्रॉनिक सामान जैसे कि टीवी, कंप्यूटर आदि नहीं होना चाहिए। puja ghar में कभी अंधेरा नहीं रखना चाहिए। हमेशा वहां दीपक या छोटी लाइट जलती रहनी चाहिए। puja ghar में रखे जाने वाले जल पात्र को नियमित रूप से बदलते रहना चाहिए और उसमें स्वच्छ जल भरें। puja ghar में भगवान की मूर्तियों या चित्रों को इस प्रकार रखें कि पूजा करने वाले व्यक्ति का मुख पूर्व या उत्तर दिशा की ओर हो। यह शुभ माना जाता है और इससे सकारात्मक ऊर्जा प्राप्त होती है। नौ धातु और रंग का महत्व। puja ghar में किस धातु का उपयोग किया जा रहा है यह भी महत्वपूर्ण होता है। चांदी, तांबा और पीतल की मूर्तियां vastu के अनुसार शुभ मानी जाती हैं। साथ ही puja ghar में हल्के और सौम्य रंगों का उपयोग करना चाहिए। सफेद, हल्का पीला, हल्का नीला या गुलाबी रंग शुभ माने जाते हैं। ये रंग सकारात्मकता को आकर्षित करते हैं और मानसिक शांति प्रदान करते हैं। दस puja ghar की नियमित सफाई। puja ghar की सफाई का विशेष ध्यान रखना चाहिए। नियमित रूप से मंदिर और उसकी मूर्तियों की सफाई करनी चाहिए। मुरझाए फूल और प्रसाद को तुरंत हटा देना चाहिए और साफ सुथरी जगह पर ही पूजा करनी चाहिए। इससे घर में सकारात्मक ऊर्जा बनी रहती है। ग्यारह कपड़ों का चुनाव। पूजा करते समय साफ और पवित्र कपड़े पहनने चाहिए। शुद्ध और स्वच्छ कपड़े पहनकर ही पूजा करनी चाहिए। इससे ध्यान और भक्ति में स्थिरता आती है। संभव हो तो सफेद या हल्के रंग के वस्त्र पहने। बारह धूप का महत्व। धूप जलाने से वातावरण शुद्ध होता है और नकारात्मक ऊर्जा दूर होती है। puja ghar में रोज धूप जलाने से वहां की ऊर्जा सकारात्मक बनी रहती है। ध्यान रखें कि धूप जलाने का स्थान मंदिर के दाहिने कोने में हो। तेरह जल पात्र का महत्व। vastu शास्त्र के अनुसार puja ghar में जल पात्र रखना बहुत शुभ माना जाता है।
यह जल हमेशा स्वच्छ होना चाहिए और इसे नियमित रूप से बदलना चाहिए। यह जीवन में तरलता और समृद्धि का प्रतीक होता है। चौदह अन्य महत्वपूर्ण vastu उपाय। puja ghar के दरवाजे के ऊपर स्वस्तिक, ओम या शुभ लाभ का चिन्ह लगाना शुभ होता है। मंदिर में घड़ी या कैलेंडर नहीं रखना चाहिए। puja ghar में ज्यादा सजावटी वस्तुएं नहीं रखनी चाहिए, इससे ध्यान भंग हो सकता है। puja ghar के पास झाड़ू या सफाई के सामान नहीं रखना चाहिए, यह नकारात्मक ऊर्जा उत्पन्न करता है। वास्तुशास्त्र के अनुसार puja ghar का सही दिशा, स्थान और सजावट बहुत महत्वपूर्ण होती है। यदि puja ghar vastu के अनुसार बनाया जाए और वहां दी गई बातों का पालन किया जाए तो इससे घर में सुख, शांति, समृद्धि और सकारात्मक ऊर्जा का संचार होता है। puja ghar में सदैव स्वच्छता और पवित्रता बनाए रखें और देवी देवताओं की नियमित पूजा अर्चना करें। सही तरीके से की गई पूजा ही शुभ फल देने वाली होती है। आज की इस वीडियो में इतना ही। आशा करता हूं कि आपको वीडियो में दी गई जानकारी पसंद आई होगी, तो कृपया वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आप हमें कोई सुझाव देना चाहते हैं तो कमेंट में लिखें। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। जय श्री राम।